सीरियल ये रिश्ता क्या कहलाता है में आ गया है बहुत ही धमाकेदार ट्विस्ट, क्योंकि यहाँ पर अब सच का हो गया है बड़ा खुलासा और अब रूही धक्के मारकर निकाल रही है अभीरा को घर से बाहर। वेल, आपको बता दें कि आने वाले एपिसोड में आपने देखा ही होगा कि एक तरफ जहां संजय को ये पता चल चुका है कि अभीरा और रूही दोनों बहनें हैं और यहाँ पर पहले ही संजय को ये भी पता चल चुका होता है कि जो अक्षरा है यानी कि रूही की मासी, उसी ने उसकी माँ की जान ली थी, जिसके बाद अब यहाँ पर जो संजय है वो बहुत ही परेशान सा हो जाता है। वो सोचता है कि अभीरा की माँ का नाम भी तो अक्षरा ही था ना, कहीं ये इसकी मासी की बेटी ही तो नहीं। तो वो सोचता है कि अगर ऐसा होता तो इन दोनों को पता होता ना, जिसके बाद वो थोड़ा परेशान होता है। असल में वो जाता है किसी डील के लिए अब दूसरे वकील के पास और वहां पर अब जो मनीष है उसका कॉल आ रखा होता है उस वकील के पास और वो कहता है कि मेरी वसीयत बन गई ना, जिसके बाद यहाँ पर अब वो कहते हैं कि हाँ हाँ बन गई है। तभी मनीष कहते हैं कि ये बात रूही या उसके परिवार में से किसी को नहीं पता चलनी चाहिए, ये हमारे बीच का सीक्रेट है और ये बाहर नहीं आना चाहिए। जिसके बाद वो वकील कहता है कि हाँ हाँ। यहाँ पर अब संजय जैसे ही सुनता है तो वो अंदर जाता है और उससे पूछने की कोशिश करता है कि किन पेपर्स की बात हो रही थी, जिसके बाद वो कहता है कि सॉरी सीक्रेट है, मैं नहीं बता सकता। जिसके बाद अब यहाँ पर वो तो बाहर चला जाता है, लेकिन संजय वहीं छुप जाता है और साथ ही उन पेपर्स को पढ़ लेता है। उसे पता चल जाता है कि जो मनीष है उसने आधी आधी प्रॉपर्टी दोनों के नाम की है, अभीरा के और रूही के। जिसके बाद अब वो नीचे भी देख लेता है जिसमें लिखा होता है कि अभीरा उनकी बेटी की बेटी है, जिसके बाद अब वो बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाता है और साथ ही अब वो मनीष के पास ही पहुंच जाता है। जी हाँ, यहाँ पर अब संजय मनीष से मिलेगा और पूछेगा कि मुझे पता है कि आपकी वसीयत पे किसका नाम है, जिसके बाद अब यहाँ पर मनीष शॉक रह जाएंगे। वो कहेंगे कि जो भी तुम्हें पता चला है ना उसे अपने मन में रखिए, क्योंकि अगर कुछ भी बाहर आया ना तो पोद्दार हाउस में ना गमों का सैलाब आ जाएगा। जिसके बाद अब यहाँ पर जिसके बाद संजय कहता है कि जो भी हो मैं तो रूही को सारा सच बताऊंगा। जिसके बाद अब मनीष कहता है कि ठीक है बता दो, अगर सच बाहर आया ना तो रूही की आग में ना पूरा पोद्दार निवास जल जाएगा। जिसके बाद अब यहाँ पर जो संजय है वो घर पहुंचता है और सभी को इकट्ठा कर लेता है। जी हाँ, वो यहाँ अनाउंस करने वाला है, जिसके बाद अब वो सभी को सारा सच बता देगा। जिसके बाद अब रूही वो अभी तक जहां अभीरा से प्यार कर रही थी, अच्छे से बात कर रही थी, अपने बीच सब कुछ सही करने की कोशिश कर रही थी, अब उसकी नफरत और देखने को मिलने वाली है, क्योंकि भाई अब उसे सच पता चल चुका है कि उसकी माँ की कातिल की बेटी ही है ये तो। जिसके बाद अब वो उसे धक्के मारकर घर से बाहर निकालेगी। लेकिन क्या armaan देगा अपनी अभीरा का साथ, क्या वो रोकेगा उसे या फिर नहीं? आपको क्या लगता है? आप कितने एक्साइटेड आने वाले ट्विस्ट के लिए हमें जरूर बताएं। ऐसे ही खबरों से जुड़े रहने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें।